दक्षिनपूर्व मध्यरेल बिलासपूर्व जोन के महाप्रबंदग आलोक कुमार मंगलवार को नाकपुर मंदल के दोरे पर आये जिस दोरान उन्होंने इत्वारी स्टेशन का निरेक्षिन किया और वहाँ हो रहे विकासकार्यों की समिक्षा की इस संदर में बीस्यन समवादाता से बात करते हुए उन्होंने अधिक जानकारी साजा की आने वाले कुछिनों के भीतर इत्वारी रेल्वे स्टेशन में कई विकासकार्यों को अंशाम दिया जाने वाला है जिसकी समिक्षा और इत्वारी रेलवे स्टेशन का निरिक्षिन करने की उद्धिश्च से मंगलवार को दक्षिनपूर्व मध्यरेल पिलासपूर जोन के महाप्रबंदक आलुक कुमार नाखपूर पहुचे जिस्तरान उन्होंने बीसियन सम्वादाता से बात करते हुए संदर में अधिक जानकारी साजा की साथी बताया कि रेलवे द्वारा के जारे विकास कारियों से नाखपूर की जनता को साहता होगी इतवारी स्टेशन तेजी से बड़े टर्मिनल के रूप में डवलप हो रहा है यहाँ पर विकास का रहे हैं आपने देखे भी होंगे तेजी से चल रहे है यहाँ पर कुछ नई ब्राडगेज लाइन डाली गई है नया फुटोवर ब्रिज बना है जो यात्रियों के लिए अर्थियंत आवशक है प्लेटफॉर्म को चड़ा करा गया है और उसकी सर्फेस को नया करा गया है इसके लावा यहाँ पर कुछ और कार्य जो है वो प्लांड है जैसे यहाँ पर यहाँ नागपूर से जो कैलकटा की तरफ लाइन जाती है गोंदिया राइपूर होते वे उसका तिहरी करन चल रहा है वहाँ पर आतिरिक गाडियां चलाने की सुविधाएं बन रही है जैसे यहाँ पर कोचिंग मेंटेनेंस की सुविधाएं डवलप करी जा रही है और इसके लावा यह स्टेशन यहाँ से नागपूर के बीच में जो नेरो गेज लाइन थी उसको ब्राइज में रूपांतरित करने के लिए भी इससे संदर्बित कार्य किये जाएंगे किस तरीके से यात्रियों को आगे सुविधाएं देंगे यह सब देखने के लिए यह दोरा किया गया है तो कहीना करी हम कह सकते है कि जो जितना भी डेवलपमेंट हो रहा है उसमें नागपूर का जो रेल ट्रांसपोर्ट है वो कहीना करी स्ट्रॉंग होगा बिल्कुल यह नागपूर के जो निवासी है उनको अतिरिक्त रेल स्विधाएं देने के लिए ही करा जा रहा है क्योंकि यह ऐसा टर्मिनल है जहां पर से गाड़ियां शुरू और समाप्त करी जा सकती है तो इसे एक नए बड़े टर्मिनल के रूप में भी समय के साथ इसे पूरा डवलप करा जा सकता है तो हमने जाना कि किस तरीके से नए योजनाओं के साथ रेल ट्रांसपोर्ट को प्रबल बनाने की यहाँ पर कारे शुरू है कैमरा पोर्सन माइकल के साथ दिशा हटवार वीसे न्यूस नौपपोर